हेलो एवरिवान एंड वेलकम टो मैं चैनल मेरा नाम है वरुन कुमार और मैं हूँ अप लोगों का इंडियन बुलिनेर आपके सामने यह जो पैकेज है वैसे तो डिसेंबर 2020 का लास्ट वीक के लिए होना चाहिए था लेकिन फॉर सम रीजन नहीं हो पाया एन्यूवेज वी जम डायक्ली पहले अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं तो आपके सामने है एक प्रोड़क्ट जो है MMTC PAMP का और इस पर लिखा है Merry Christmas and Happy New Year आगे आपको मैं डीटेल्स बताऊंगा लेकिन पहले यह बता देता हूं यह मैंने ओर्डर करा था Amazon से on 1st of February and इसकी डिलिवरी मुझे मिल MMTC PAMP एक ऐसा ब्रैंड है जो क्वालिटी में कभी कॉंप्रोमाइज नहीं करता है जाए पैकेजिंग की हो यह प्रोड़क्ट की तो यह है MMTC PAMP का एक Christmas Special Product आप सोच रहोंगे मैं अभी 2021 फेवरी में क्यों रिव्यू कर रहा हूं इसको आपको मैं आगे बताऊंगा जस्ट लोकेट दिस काफी अच्छा थी मैं इसमें मेरी क्रिस्मस और हापी जुए दोनों ही लिख रखा है एंड वी कन से और बॉक्स ओवर ही यह पीछे और साइट पर कुछ है नहीं तो यहां पर इस बॉक्स पर MMTC PAMP का लोगो बना हुआ है उसके लावा यहां पर कोई और डी लुक्स प्रिटी शाइनी कौईन को कैप्सुल में से निकाल के डिरेक्ली आपको डीटेल्स दिखा देता हूं ओके सो हीर इस ब्यूटिफुल आपको पता है यह मंटी सी पाम के प्रोड़क्ट्स तो लगते हैं काफी हाई क्वालिटी के हैं तो स्टार्ट करते हैं डिजा और नीचे अगर आप बैक्ग्राउंड देखोगे तो वह फ्रॉस्टेट सिल्वर से बना हुआ है एक मैं आपको टिप देना चाहता हूं मैं तो इससे थोड़ा ध्यान से हैंडल कर रहा हूं पिर अगर आप थोड़े क्लमजी हैं तो प्लीज गलव्स या फिर अगर आपक के कैप्सुल में से से ना निकालें अब बाकी ऐलेमेंट्स पर बढ़ते हैं तो यहां पर मुझे तीन और क्रिस्मस ट्री दिख रहे हैं छोटी-छोटी कैंडी बन रखी हैं जो कि आपकी पैड प्रिंटिंग से है और यू आप सम स्नोफलेक्स जो कि आपके से बना है अगें तो इस वेरी नाइस आई रिली लाइक इट बट आई डू सी वन डिफरेंस जब मैंने इस कॉइन को खरीदा था फ्लिप कार्ड और अमाजॉन दोनों जगा जो फोटो जाल रखी थी उसमें जो मेरी क्रिस्मस है वो रेड कलर में था और यह फोर सम रीजन है frosted silver में so not sure कि वो render के बाद image नहीं ने change नहीं करी यह what's going on लेकिन अभी आगे और discuss करते हैं से related इसका border भी देख सकते हो यहां पर काफी एचे dotted dotted design बन रखा है and it is giving a very nice texture to be honest अलग एंगल में अगर आप देखोगे then it would look like this so yes it is pretty shiny काफी ज्यादा शाइन है एजिस देख लेते हैं यह जो कॉइन है आपका एक आउंस जैने की 31.10 ग्राम्स का नहीं है even though it came in a very nice packaging अभी denomination बढ़ेंगे लेकिन आप देख सकते उससाब से कि इतना मोटा नहीं थिकनिस काफी कम है but you have the readied edges reverse side के अगर हम बात करें तो यहां पर design में काफी सारे elements चल रहे हैं आपके Christmas के we can see reindeer and then you have your candies and pine cone and whatnot यहां पर MMTC Pam का logo बना हुआ है then you have 20 gram fine silver triple 9.9 fineness का so 20 gram का यह coin है वन आउंस का नहीं है जैसे मैं आपको बोला था अगर आप इससे different angle से देखोगे तो डाक में देखोगे then you can see काफी जादा चमा करें and then you have the same borders like the front इसे पहले मैं आप लोगों को यह बताओं कि यह इतना लेट वीडियो क्यों बन रहा है पहले मैं आपको बता जाता हूं कि यह आप Amazon और flip card से सिर्फ खरीद सकते हो online तो मुझे इसके लावा कहीं दिखा नहीं है और अगर इसकी pricing की बात करें तो मैंने इसे खरीदा था 1900 रूपीज में अभी भी 1900 रूपीज का ही मिल रहा होगा mmtc ने काफी सारे products past में निकाले हैं लेकिन हम जादा पता नहीं चलता कि कब कौन सा प्रोड़क्ट आ रहा है अगर आप Amazon flip card किसी e-commerce और साइट पर कभी घूम रहे होते हो तो आपको प्रोड़स लेलाता है रिसेंटली भी mmtc ने दो बड़ी अब बात करते हैं कि बुरा क्या लगा सबसे पहली चीज है कि Christmas आपका था 25th December को और mmtc पैंप ने यह product Amazon flip card या online इसे 30th या 31st December को live करा अगर हम Christmas के लिए इस coin को खरीद रहें then we would expect कि at least एक महिना एक महिना नहीं तो at least दो हफते पहले आप इसे live करो ताकि हम order करके तब तक deliveries ले लें Christmas एक ऐसा time है जब surge होता है deliveries खुब सारी होती है तो time लग सकता है hence I said कि एक महिना पहले and this does not only go for Christmas it goes for other events as well other festivals as well जब को product launch कर रहे हो एक महिने पहले I think would be a very nice timing to upload it to websites ताकि लोग खरीदना शुरू कर सकें and चलो social media में शायद वो नहीं डालते इतने active नहीं है but e-commerce sites पे अगर वो जल्दी active कर सकते हैं तो लोगों को time मिल जाएगा सोचने में और खरीदने में भी जो second बात मुझे गलत लगी वो यह है कि product listing पे अगर आपने देखा Amazon Flipkart की images में वहाँ पर Merry Christmas Red में था but हमें Frosted Silver में मिला है I like Frosted Silver but जो design में दिमाग में सोच की चला था versus what I got यह थोड़ा deceiving हो गया सो जो third problem है वो यह है कि एक coin है 20 grams का और मैंने observe किया और हमारे group में भी काफी लोगों ने शायद observe करा होगा कि यह जो capsule है शायद one ounce coin का लग रहा है hence आपका coin जो है बीच में देखो ऐसे डोल रहा है and to be honest अगर हम एक premium pay कर रहे हैं then it should be in immaculate condition coin तो आ गया but the capsule and the coin they are not in sync so I think this is a very big issue coin shouldn't rattle अगर कोई coin को बार बार ऐसे पिक करेगा so there's a chance कि वो उसके surface पर लगेगा so this should be done right and when जब group में चेक किया तो हमारे group में एक member ने I think mmtc को contact करके भी बोला था कि ऐसे ऐसे issues है and I think they acknowledged it and 20th January की बात है and उन्होंने ये भी का था कि शाद e-commerce पर images या जो भी चीज़े चेंज हो जाएंगी and today is what 5th 6th February और अभी भी unfortunately कोई चीज़ चेंज नहीं हुई है apart from that it is a very nice looking coin I'm happy with my purchase तो ये था 2021 का first unboxing video अगर आपको ये वीडियो अचा लगा और आप चाहते हैं कि मैं और unboxing videos बनाऊ तो जब दिसे वीडियो को like करें नीचे comment करें अपने thoughts share करें इस वीडियो को अपने friends and family के साथ subscribe करें मेरे चैनल को और bell icon को click कर लें notifications के लिए so in the end thanks for watching